बस्तर जिला प्रशासन ने कर्नाटक से तेरह मजदूरों की सकुशल वापसी कराई है। कलेक्टर ने इन मजदूरों से मुलाकात की और उन्हें स्थानीय स्तर पर ही रोजगार करने को कहा है। कलेक्टर विजय दयाराम के ने मीडिया को बताया कि शासन स्थानीय स्तर पर लोगों को रोजगार मुहैया कराने अनेक कार्यक्रम चला रहा है। उनके प्रयास है कि यहाँ से लोगों को काम के लिए पलायन न करना पड़े।
हमारे ज़िले के कोलेंग ग्राम के, गोलेंग और मुंडागढ़ गाँव के लगभग तेरह मजदूर जो है कर्नाटका के चित्रदुर्गा गए थे। वहाँ पे खेती और सुपारी का जो प्लांटेशंस होते हैं वहाँ पे काम करने के लिए। इनके द्वारा गुहार लगाया गया कि इनको छोड़ा नहीं जा रहा है और इनका पैसों का भुगतान नहीं हुआ है करके। तो हमारे संज्ञान में आने के पश्चात लेबर और पुलिस की एक टीम बनाते हुए हमने यहाँ से टीम भेजा और वहाँ के हमारे काउंटर पार्ट जो होते हैं कलेक्टर और एसपी वहाँ के चित्रदुर्गा डिस्ट्रिक्ट के, उनसे बात करते हुए इन लोगों को छुड़वा दिया गया है। आज सकुशल वापस भी लौटे हैं और मेरी इनसे अभी मुलाकात भी हुई है। उनको समझाइश भी दी गई है कि इस तरीके से अगर जाना ही है नए रोज़गारों के चक्कर में तो पलायन पंजी में या फिर अपने रोज़गार के पंजी में यहाँ पे नाम दर्ज कराए।
वापस लाए गए मजदूरों ने बताया कि अधिक मजदूरी की लालसा में सुकमा होते हुए कर्नाटक राज्य के चित्रदुर्गा पहुँचे, जहाँ पर पाँच लोग टेंट के कार्य और आठ लोग सुपारी के बगीचे में काम किया करते थे, लेकिन उन्हें तीन चार महीने का मेहनताना नहीं दिया गया था और अपने घर वापस आने के लिए भी रोका जा रहा था। मजदूरों का जिला प्रशासन बस्तर से संपर्क होने पर प्रशासन उन्हें कर्नाटक राज्य से वापस लाया। इसके अलावा मजदूरों को कर्नाटक राज्य की शासकीय दर चौदह हजार एक सौ रुपये प्रति माह के हिसाब से नियोजक से भुगतान करवाया गया।